इस बार पार्लिमेंट का पहला सेशन स्पेशल सेशन मोदी 3.0 की पहली परीक्षा ये संसद 2014 और 2019 की संसद से कैसे अलग दिखेगी ये जो तस्वीर हम 9 दिन में देखने वाले देखें सबसे पहले तो गरिमा मैं आशुतोष ने और सजन ने जो भी कहा उसे मतला वो मेरी तरह से भी कहा हूँ माना जाए मैं करीब करीब सारी बातों से सहमत हूँ अब ये तो बड़ी ऑव्यस सी बात है कि ये 2014 से 2024 से बिलकुल अलग संसद की जो गणेत है जो सरंचना है संख्या सरंचना वही फर्क है वो तो काफी कुछ चीज़े फर्क होनी चीए हैं बस मुद्दा ये है कि क्या प्राइम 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 जोगी हुआरे दिल जुमेह देखो पत्वारा हुआरे दिल जुमेह देखो पत्वारा हुआरे हर पल मनाओ केस्री तेवाहर विमर बोलो जुमा केस्री पिनिस्टर मोदी और अमित्शा जी क्या इस नई संख्या से सहज होएं कि नहीं होएं क्योंकि आप तक तो ऐसा नहीं लगता है कि वह बहुत सहज होएं बट ये भी बात सहिए कि वह कितने सहज है कि असहज है उसकी असली परिक्षा या उसकी जानकारी हमें 24 जून से शुड़ोने वाले संसा सत्रमी देखिए कि मंत्री मंडल जिस तरह से बना बीजेपी का मंत्री मंडल आशुक तो जैसे कह रहे थे कि उन्हें तक अभी बीजेपी की सरकार भी नहीं चलाई है उन्हें हमेशा बहुती सरकार चलाई है गुजरात 2002 से लेके 2024 तक तो ये बड़ी चुनौती है कि आपके बस 240 हैं आप NDA के जो पार्टनर्स हैं प्रमुक जेडियू और टीडिपी उसको कितना साथ लेके चलते हैं क्या सिर्फ उनको फिनांशल पाकेज और क्या जैसे लोग बात करते हैं कि उनसे कह दिया गया या उनसे एक अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि आप अपनी स्टेट्स की तरफ ध्यान दीजे उसके लिए चाहिए हम पूरी तरह आपके साथ हैं केंद्र में दिल्ली में संसद में क्या राजनीत अगर डेपिटी स्पीकर का पद किसी को नहीं दिया गया विपक्ष ताकत में नहीं था आवाज उठा भी पाया तो सुनी नहीं गई तो जिस बात की अकुमोडेशन की आप चर्चा कर रहे हैं क्या दिखेगा क्या अगर deputy speaker बना पाई सब्तारूर सरकार ये पहली जलक होगी क्या कितना respect मिलेगा वे पाक्षू देखे deputy speaker का मुद्दा बहुत महतपूर है लेकिन speaker के मुद्दे से कि हम बीजेपी के candidate को समर्थन देंगे TDP की तरफ से हमेशा ये बयाना है कि speaker NDA का होगा तो पहला test तो speaker ही है मेरे साब से deputy speaker speaker के बाद आता है महतपूर्ण पद है जब speaker आसन पे नहीं होते हैं तो deputy speaker ही एक तरह से speaker होते है आपको लगता है कि इस बार ये जो 234 के number के साथ सदन में पहुँच रहा है वे पक्ष ममता बेनर जी पहले से दबाव बनाने की कोशिश कर रहे है राउल गांदी कह रहे है जरा सी भी नाजुक सिचूएशन है जरा सी चूक से NDA सरकार गिर जाएगी तो क्या इस बार deputy speaker का पद जो 5 साल खाली रहा मिलता दिखेगा वे पक्ष को मैंने कहाना आपको कि मेरे साथ से वो second मुद्दा है लेकिन अगर पहले मुद्दे पे बीजे पी टोटल अपनी चलाती है तो क्या पता deputy speaker के मुद्दे पे भी वो नहीं कोई समझवता करें क्या पता deputy speaker का मुद्द भी विपक्ष को नहीं दे अब ये सब इस बात पर निरवर करता है जैसे सज्जन कह रहे थे कि विपक्ष actually जो उसको mandate मिली है मजबूत विपक्ष की एक तो मुझे नहीं लगता कोई सरकार गिरने वाली है आज कल पर सो 6 महीने साल 240 वे बड़ी संख्या है और 240 के साथ जो उनके घटक दल है NDA के वो मिलके 293-94 हो रहे है तो कोई mandate ये भी नहीं है कि सरकार नहीं चलने दी जाए mandate ये है कि सरकार एक democratic government की तरह चले और एक मजबूत विपक्ष को handle करे अब उसमें भी जो सरकार का message है ना देखिए parliamentary affairs minister किरन रिजिजू को बनाया गया है जो अच्छे सुभाव के मृत भाशी है लेकिन political lightweight है अब इस तरह की गनित में आपको किसी political heavyweight को parliamentary affairs minister बनाते तो उसका अलग message होता कि विपक्ष को साथ लेके चलने की कोशिश हो रही है अब किरन रिजिजू के लिए पूरे सम्मान के साथ मैं को बनाने का message यह है कि parliamentary affairs ministry उतने बड़े राजनेति यह नहीं है राजनेता नहीं है BJP के scheme of things में तो अभी तो कोई संकेत अभी तक ऐसे नहीं मिले है कि BJP का रविया बदलेगा क्योंकि मोदी जी आसानी से नहीं बदलेंगे लेकिन अब यह सब भटना चक्रते करेगा संसद का विनोजी संसद में मुद्धों की भरमारे ठीक है